नमस्कार में आप सभी का स्वागत है आज मैं आपको नीट से जुड़ी बहुत महत्पुर्ण अप्टेर देने वाला हूं इस वीडियो में हम आपको राजस्तान की जो एक्सपेक्टिट के टॉप लिस्ट रहने वाली है ओल इंडिया कोटा के तैद कैटेगरी वाइस क्या क अब बात करते हैं जलवार मैडिकल कोलेज जलवार के अगर आप इस कोलेज मैडमेशन लेना चाहते हैं तो अन्रिजर्व्ट के लिए अब की बार 645 पर जो है कट आफ लिस्ट रहने की संभावना है वहीं अब अगर बात की जाए OBC की तो OBC के लिए 600 जो 37 नमबर है इस प पर कटोलेज ने की संभावना है श्ति की बात की जाए तो 510 कि तक संभावना है किसम भावना इस अधार पर बनाय गए वह की बार किपने जो फोर तक रहीती और दूसरा आपकी बार क्या इन कॉलिज़ों में सीटी इंकरीज हुई या कि नहीं हुई है अग बात करते हैं गुवर्मेंट मेडिकल कॉलेज भरतपुर की अगर आप लेना चाहते हैं इस कॉलेज के अंदर एडमिशन तो अन्रिजर्वड काटागरी के लिए 615 नमबर पर कटोपलेश समभावना है वहीं OBC के लिए या कटोपलेश 610 पर रह सकती है अगर बात की जाए ऐसी कटेगरी की तो 520 नमबर पर कटोपलेश ट्रेने की समभावना है एस्टी के लिए भी 420 नमबर के आपको जुरुरत पड़ेगी अगर आप चाहते हैं अगर आपको कोलेश के अधियानी करते को जो है सलेक्ट करना होगा और चौई स्पिलिंग में ध्यान रखिएगा आप अपने नमबर के नुसारी को जो है का चूज करें तो आपके अगर बात करते हैं गुवर्मेंट मेडिकल कॉल चूरू की अगर आप इसके अंदर एडमिशन लेना चाहते तो अन्रिजावट के लिए 600 नमबर पर कट उप लिश्ट रहा सकती है वहीं OBC के लिए 590 पर कट उप लिश्ट रहने की संभा होना है अगर बात की जाए SC की तो SC क अगरी के लिए अपकी बार 500 नमबर पर कट उप लिश्ट रहा सकती है ST के लिए आपको 480 नमबर भी आपके आए हैं तो राजस्थान में आपका इडमिशन हो जाएगा राजस्थान में कट उप लिश्ट जो है और स्टेट के मकाबले जादा रहेगी क्योंकि राजस्था में कोटा एक ऐसी जगह है जहां पर बड़े सेंटर चलते हैं एलन और अकास जैसे इनकी वजह से सिर्फ राजस्थान में दूसरे स्टेट के अंदर भी जो कट उप लिश्ट बढ़ती है और इस राजिया में तो खुद कट उप लिश्ट बहुत जादा बढ़ती है अब अगर बात की जाए गुवर्मेंट मेडिकल कोलेज बिलवारा की तो अगर आप इस कोलेज में डिमिशन लेना चाहते हैं तो अन्रिजर्वड के लिए आपको 590 नंबर क्या उस्कता होगी वहीं अब की बार जो है करूपर जा सकती है आप इसली भार की मकाबले से काफी ज्यार करूपर जा जाएगी आपकी बार क्योंकि बच् सो दस नंबर तक कटोफलिष्ट रहने की संभावना है अब की बार पिछली बार के मुकाबले से सीट कुछ ज्यादा बढ़ गई है अब की बार अगर बात की जाए जो EWS का कोटा होता है उसी के अंतरगरत भी 4040 से सीटों का इंकरीज हुआ है लेकिन उसके बावजूद भी जो पिछली बार के मुकाबले जिन्नों ने एक्जैम दिया था दो लाख बच्चों की बड़ोतरी हुई है पिछली बार कम बच्चों ने एक्जाम जया था अब की बार उसमें दो लाख की बड़ोतरी हो गई है अगर बात किजाए गुवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज पाल लीगी अगर आप लेना चाहते हैं इस कॉलेज के अंदर है में अगर आप अगर आपके तो अभी आपका इस कॉलेज के अंदर हो जाएगा अगर आप इस कॉलेज गंदर एडिमिशन लेना चाहते हैं तो जुरूर यहां से अपलाई कीजिएगा अब मैं आपसे कोशन पूछन पूछना चाहता हूं कि अगर आपने एंस्टिटूट स सब्सक्राइब कर लिजिएगा ताकि जब भी नहीं अपडेट आई आपके पास पहुंच जाएगा